हेलो फ्रेंड्स, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 नई vande bharat के बाद अब देश में एक ही राज्य में तीन नई vande bharat express चलाने की इंडियन रेलवे बोर्ड ने घोषणा की है। आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कौन से राज्य में तीन vande bharat express चलाई जाएगी। महाराष्ट्र स्टेट के तीन अलग-अलग शहरों में तीन नई vande bharat express चलाई जाएगी। तो इस लिस्ट में पहले नंबर पर है कोल्हापुर से पूना के दरमियान में चलाई जाएगी vande bharat express. कोल्हापुर से पूना की दूरी 326 किलोमीटर की है। इसमें यह ट्रेन कोल्हापुर से पूना पहुंचने के लिए साढ़े पाँच घंटे का समय लगाएगी। ये ट्रेन मॉर्निंग में आठ बजकर पंद्रह मिनट को रवाना होगी कोल्हापुर रेलवे स्टेशन से। इसका ट्रेन नंबर होगा two zero six seven three Kolhapur Pune Vande Bharat express. ये ट्रेन कोल्हापुर से निकलने के बाद मीरज, सांगली, सातारा के रास्ते पूना रेलवे स्टेशन आफ्टरनून में एक बजकर तीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन वापसी में दो बजकर पंद्रह मिनट को पूना रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। इसका ट्रेन नंबर होगा two zero six seven four Pune Kolhapur Vande Bharat express. ये ट्रेन पूना रेलवे स्टेशन से सवा दो बजे रवाना होने के बाद सातारा, सांगली, मिरज के रास्ते कोल्हापुर रेलवे स्टेशन शाम में सात बजकर चालीस मिनट को पहुंच जाएगी। आठ कोचेस की मिनी vande bharat express कोल्हापुर से पूना रेलवे स्टेशन के दरमियान में चलाई जाएगी। बिना देरी करे बात करते हैं अगली vande bharat express के बारे में। तो इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है हुबली से पूना के दरमियान में चलाई जाएगी vande bharat express. हुबली से पूना की दूरी पाँच सौ अट्ठावन किलोमीटर की है। इसमें यह ट्रेन हुबली से पूना पहुंचने के लिए साढ़े आठ घंटे का समय लगाएगी। ये ट्रेन मॉर्निंग में पाँच बजे रवाना होगी हुबली रेलवे स्टेशन से। Train number two zero six six nine Hubli Pune Vande Bharat express. ये ट्रेन हुबली रेलवे स्टेशन से निकलने के बाद धारवाड़, बेलगावी, मीरज, सांगली, सातारा के रास्ते पूना रेलवे स्टेशन आफ्टरनून में एक बजकर तीस मिनट को पहुंच जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा two zero six seven zero. ये ट्रेन पूना रेलवे स्टेशन से रवाना होगी आफ्टरनून में दो बजकर पंद्रह मिनट को। ये ट्रेन सातारा, सांगली, मीरज, बेलगावी, धारवाड़ के रास्ते हुबली रेलवे स्टेशन रात में दस बजकर पैंतालीस मिनट को पहुंच जाएगी। हुबली से पुणे और पुणे से हुबली के दरमियान में आठ कोचेस की मिनी vande bharat express चलाई जाएगी। इसके बाद इस लिस्ट में सबसे आखिर में और तीसरे नंबर पर है नागपुर से सिकंदराबाद के दरमियान में चलाई जाएगी vande bharat express. नागपुर से सिकंदराबाद की दूरी पाँच सौ पचहत्तर किलोमीटर की है। इसमें यह ट्रेन नागपुर से सिकंदराबाद पहुंचने के लिए सात घंटे पंद्रह मिनट का समय लगाएगी। ये ट्रेन मॉर्निंग में पाँच बजे रवाना होगी और अब तक इस ट्रेन का ट्रेन नंबर डिसाइड नहीं किया गया है। जैसे ही इसका ट्रेन नंबर डिसाइड कर दिया जाएगा मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो ट्रेन नंबर ऐड कर दूंगा। ये ट्रेन नागपुर से निकलने के बाद चंद्रपुर, बलारशाह, काजीपेट के रास्ते सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन आफ्टरनून में बारह बजकर पंद्रह मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन वापसी में एक बजे रवाना होगी सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन से काजीपेट, बलारशाह, चंद्रपुर के रास्ते नागपुर रेलवे स्टेशन शाम में आठ बजकर बीस मिनट को पहुंच जाएगी। नागपुर से सिकंदराबाद और सिकंदराबाद से नागपुर के दरमियान में सोलह से बीस कोचेस की vande bharat express चलाई जा सकती है। तो ये थी आप लोगों के लिए महाराष्ट्र स्टेट में तीन नई vande bharat express चलाने की घोषणा की है इंडियन रेलवे बोर्ड ने, उसको लेकर इंफॉर्मेशन।
ये ट्रेनें 16 सितंबर या फिर 17 सितंबर को चलाई जा सकती है। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Junaid Vlogs को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे और मोटिवेशन मिलता है न्यू Videos बनाने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।